Hello students, welcome back. आज की इस वीडियो में हम इलेवेंथ क्लास की इंग्लिश शॉर्ट स्टोरी बुक से चैप्टर नंबर टू, जिसका टाइटल है अ पेयर ऑफ मस्टासियस, जिसको Mulk Raj Anand जी ने लिखा है, इसकी हिंदी समरी की स्टडी करेंगे। सबसे पहले इसके फेमस राइटर Mulk Raj Anand जी के बारे में। इनका जन्म 1905 को पेशावर पाकिस्तान में हुआ था। एजुकेशन अमृतसर खालसा कॉलेज से और बाद में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी लंदन से। मृत्यु, इनकी मृत्यु 2004 को हुई थी और उस समय ये 98 इयर्स के थे। Famous work the big hut, the sword and the sickle, the coolie, the untouchable, the lost child. Award इनको एक दो नहीं थ्री अवार्ड मिले। साहित्य अकादमी, पद्म भूषण, इंटरनेशनल पीस। ये एक महान नॉवलिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर थे। सो स्टूडेंट्स, अब हम इनकी famous story a pair of mustachios की हिंदी समरी की स्टडी करते हैं, जिसका अर्थ है एक जोड़ा मूछ। यह कहानी है व्यक्ति के सम्मान की, यह कहानी है दो मूछों की, यह कहानी है व्यक्ति के आन मान शान की। कहा भी जाता है कि व्यक्ति मूछ का और बैल पूंछ का ही अच्छा होता है। एक हास्य कॉमिक भी है, यह एक सेटायर भी है और जैसे कहा भी गया है कि मूछ नहीं तो कुछ नहीं। मूछों के वैसे अनेक प्रकार होते हैं। इसमें जैसे टाइगर स्टाइल मूछें कहानी के अकॉर्डिंग राजा महाराजा का शान का प्रतीक मानी जाती है। बकरा स्टाइल मूछें बनिए महाजन या गोल्ड स्मिथ की पहचान थी। उसी तरह जोकर मूछें जो हंसी या जोकर जोकरिंग करने वालों की पहचान थी। मोटी लंबी या स्ट्रेंजर मूछें कुछ रॉन्ग वर्क करने वालों की पहचान थी।
इस कहानी में केवल दो मेन कैरेक्टर्स हैं, आज़म खान और सेठ रामानंद। आज़म खान को शेर स्टाइल जैसी मूछें रखने का शौक था। वह शाही खानदान का इसे सम्मान का प्रतीक मानता था। दूसरी ओर सेठ रामानंद बकरा स्टाइल जैसी मूछें रखने का शौकीन था, जो अपने खानदान के कार्य को आगे बढ़ाने का इन्हें प्रतीक मानता था। एक बार शाही पठान आज़म खान सेठ के पास अपने कुछ सोने के आभूषण गिरवी रखने जाता है, किंतु जब वो सेठ उनकी परख करता होता है तो उनकी मूछों को देखकर आज़म खां भड़क जाता है और उन्हें वार्निंग देता है कि अगर अपनी खैर चाहते हो तो अपनी मूछों को बकरे के स्टाइल में नीचे झुका लो। महाजन इस बात को समझ लेता है, अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए वो तुरंत अपनी मूछें नीचे कर देता है। लेकिन जैसे ही आज़म खां दुकान से निकलता है और पीछे मुड़ के देखता है तो सेठ रामानंद अपनी मूछ का एक सिरा ऊपर उठा लेता है। इसे देखकर आज़म खां और सेठ में जुबानी लड़ाई होने लगती है और सेठ कहते हैं कि अगर तुम्हें सेकंड बार आओगे, मेरे पास कोई चीज़ गिरवी रखोगे तो मैं अपनी दूसरी मूछ भी नीचे झुका लूँगा। सेकंड टाइम आज़म खान अपना सात पीढ़ी पुराना एक सोने का हार बनिए के पास ले जाता है और उसे गिरवी रख देता है और वह कहता है कि आप शर्त के अनुसार अपनी मूछ का दूसरा सिरा भी नीचे करिए। सेठ रामानंद सोने की परख करता है, उसी समय तो अपनी मूछ का सिरा नीचे कर लेता है, लेकिन फिर जैसे ही थोड़ी देर बाद आज़म खां पलट कर देखता है तो वे बनिया अपनी मूछ का सिरा फिर ऊपर कर लेता है। ये देखकर आज़म खां आग बबूला हो जाता है और कहता है, ये तो धोखा है, आपने तो प्रॉमिस किया था। आवाज़ सुनकर वहाँ पर चौधरी छोटूराम व अन्य लोग भी आ जाते हैं और मामले को शांत कर देते हैं। इस बार सेठ रामानंद कहते हैं कि मैं तुम्हारी शर्त मानने के लिए विवश नहीं हूँ, लेकिन फिर भी अगर तुम अपने खानदान की चिन्ह मूछों के स्टाइल को इतनी चिंता करते हो तो अपनी सारी संपत्ति मुझे बेच दो।
गाँव वालों के बीच आज़म खां ऐसा करने को सहमत हो जाता है। आज़म खान अपनी प्रॉपर्टी गिरवी रखने के बाद बिल्कुल भिखारी बन चुका था। वह अपनी शान के प्रतीक मूंछों को अब ऊपर की ओर मोड़ता हुआ संतुष्ट भाव से वहाँ से चला जाता है। उधर सेठ रामानंद भी अपनी मूछों के दोनों सिरों को नीचे करते हुए कहता है कि उसके पिता भी धनवान थे और गाँव के आसपास के लोगों की सारी प्रॉपर्टी गिरवी रखते थे और खरीदते थे। इसी स्थिति को देखकर, सुनकर सभी मौजूद गाँव वाले हंसने लगते हैं। तो स्टूडेंट्स, इस कहानी से यही शिक्षा मिलती है कि मूछों जैसी ऐसी तुच्छ या मिथ्या चीज़ों को कभी भी अपनी आन मान शान का प्रतीक नहीं बनाना चाहिए। इससे समाज में मतभेद होता है। सो स्टूडेंट्स, आप इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my channel.